शिक्षक साथियों नमस्कार, मेरे चैनल EDUCATOR JI में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। यह वीडियो Niyojit शिक्षकों के लिए होने वाले सक्षमता परीक्षा 2 तथा सक्षमता परीक्षा 1 में पास Niyojit शिक्षकों के काउंसलिंग पर आ रहे बड़े अपडेट से संबंधित है। इस वीडियो में आप यह जानेंगे कि सक्षमता परीक्षा 2 कब से संपन्न होने वाला है, इसका एडमिट कार्ड कब से निकलना प्रारंभ हो जाएगा तथा सक्षमता परीक्षा 1 की काउंसलिंग सक्षमता परीक्षा 2 के साथ नहीं होगी अथवा एक ही साथ होगी। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक अवश्य कर दें। सबसे पहले बात करें सक्षमता परीक्षा 2 के आयोजन की, तो आप सभी को यह पता है कि लगभग पचासी हजार शिक्षक सक्षमता परीक्षा 2 का फॉर्म भर चुके हैं, जिनकी परीक्षा चुनाव के कारण स्थगित कर दी गई है। किंतु न्यूज है कि 1 जून के बाद सक्षमता परीक्षा 2 का एडमिट कार्ड मिलना प्रारंभ हो जाएगा और सक्षमता परीक्षा 2 6 जून से लेकर 8 जून तक संपन्न करा ली जाएगी। अर्थात सक्षमता परीक्षा 2 कुल 3 दिन दो-दो पालियों में ली जाएगी। न्यूज यह भी है कि सक्षमता परीक्षा 2 का रिजल्ट 15 जून तक प्रकाशित हो जाएगा। किंतु एक और न्यूज यह आ रही है कि सक्षमता परीक्षा 1 में उत्तीर्ण शिक्षकों की काउंसलिंग भी 10 जून के आसपास प्रारंभ होने वाली है। अर्थात सक्षमता परीक्षा 1 में उत्तीर्ण शिक्षकों की काउंसलिंग सक्षमता परीक्षा 2 में उत्तीर्ण शिक्षकों के काउंसलिंग के साथ नहीं होने वाली है, जबकि पिछले दिनों यह न्यूज आया था कि सक्षमता परीक्षा के दोनों चरणों की काउंसलिंग एक ही साथ संपन्न होने वाली है। किंतु लगता है कि अब सक्षमता परीक्षा 1 की काउंसलिंग पहले हो जाएगी और सक्षमता परीक्षा 2 की काउंसलिंग बाद में संपन्न होगी। किंतु बहुत ही जल्द सक्षमता परीक्षा 2 में उत्तीर्ण होने वाले शिक्षकों की भी काउंसलिंग हो जाएगी और उनके विद्यालयों का आवंटन भी जल्द ही हो जाएगा। एक और महत्वपूर्ण न्यूज सामने आ रही है कि विशिष्ट शिक्षक बनने से पहले Niyojit शिक्षकों को नियोजन इकाई से त्याग पत्र देकर एनओसी भी प्राप्त करना होगा। इसकी संभावना भी 80% जताई जा रही है कि यही होने वाला है। आगे इस पर जो भी अपडेट बनेगा आप तक पहुंचाया जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।